हेलो एवरीवन, देखिए आज हमारा जो एम है वो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, राइट। ये fluid mechanics का प्रॉब्लम है जो एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक से मैंने लिया है, और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में अपन और भी बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे, बहुत सारे केस सीखेंगे। तो इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखना, वीडियो को एंड तक देखना, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिलेगी, राइट। अब देखो प्रॉब्लम क्या है, अपन देखते हैं। एक कोन एंड प्लेट विस्कोमीटर दे रखा है जिसका रेडियस जो है वो तुमको दे रखा है कैपिटल आर है। ये ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है, और वो कोन और एक नीचे की सरफेस है उसके बीच में फ्लूइड है जो आपको दिख रहा है ब्लू कलर से फील्ड है। वो फ्लूइड को अपन मान सकते हैं उसकी विस्कोसिटी म्यू ले ली अपन ने, राइट। और जो एंगल थीटा है वो बहुत स्मॉल है, ये दे रखा है, ठीक। आपसे पूछा क्या है, ड्रेक फोर्स पूछा है, टॉर्क पूछा है और पावर पूछी है, ठीक। ड्रेक फोर्स कौन लगा रहा होगा, ये जो फ्लूइड है ना ये उस कोन के ऊपर ड्रेक फोर्स लगा रहा होगा, राइट। ठीक है, तो अपने को ये चीज़ कैलकुलेट करना है। अब देखो जरा, इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं ये चाहता हूँ कि आप थोड़ा मैथमेटिक्स सीख लो, ठीक। तो जरा यहाँ पे ध्यान दो भैया। मान लो मैंने तुमसे ये पूछा ये कोन है एक, जरा इसका सरफेस एरिया बता दो, ठीक। तो बच्चे बच्चे ने बोला सर ये तो हमने KG1 में पढ़ लिया था, पाई RL होता है भैया। इसका रेडियस are था, लेंथ हाइट अपन ने एल ले ली, ये वाली जो लेंथ है एल ले ली। तुमने बच्चे बच्चे ने बोल दिया पाई RL। मैंने बोला बिल्कुल तुमने सही बोला, बस क्या करो आर को आर लिखने की जगह R plus 0 into L लिख दो, ठीक। आर जो है वो हुआ टॉप सरफेस का रेडियस, 0 जो है वो ये बॉटम की जो सरफेस है उसका रेडियस, राइट। तो क्या इसी तरीके से तुम एक अगर फ्रस्टम ऑफ कोन बना हुआ है तो फ्रस्टम ऑफ कोन का सरफेस एरिया बता सकते हो क्या? मान लो ये था R1, ये रेडियस था R2 और ये लेंथ थी जो भी L ले लो, तो क्या इसका सरफेस एरिया मैं बोल सकता हूँ पाई R1 plus R2 into L होगा क्या? अरे बोल दो यार, ठीक है यहाँ तक की बात, ठीक है भैया। अब इसका कुछ यूज़ होगा इसलिए मैंने ये पॉइंट बताया था। अब अपन वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन में। देखो भैया, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक चीज़ देखो कि जनरली क्या होता है, जो शियर स्ट्रेस टाउ होता है ना, ये फ्लूइड जो है, ऑयल जो है वो शियर स्ट्रेस लगा रहा होगा, ठीक। उस कोन को रोटेट नहीं होने देगा, फ्लूइड की विस्कोसिटी है, आइडियल फ्लूइड नहीं है, ठीक। तो न्यूटन्स लॉ ऑफ जो न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी होता है वहाँ से मैं टाउ is equal to लिख सकता हूँ mu times of du by dy, right. Mu जो है वो फ्लूइड की डायनेमिक विस्कोसिटी हो गई, right. du by dy जो है वो वेलोसिटी ग्रेडियंट हो गया, ठीक। ये था शियर स्ट्रेस। अब देखो क्या होता है ना, कि इस केस में du by dy को मैं v by y लिख दूंगा डायरेक्ट। V क्या है, y क्या है, वो सब बात अभी कर रहे हैं अपन, ठीक। देखो जरा इस डायग्राम में मैं एक जगह पे रेडियस r बना रहा हूँ, ठीक। देखो जरा, मान लो ये पॉइंट था, उस जगह मैंने बोला कि रेडियस कितना है, r है, ये डिस्टेंस r हो गई, और जो ये वाली डिस्टेंस है वर्टिकल में वो हो गई y। ये पॉइंट है a, ये पॉइंट है b और ये पॉइंट है c, right. तुमको जूम करके दिखा देता हूँ तो थोड़ा पता पड़ जाएगा मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ। देखो समझ में आ गया क्या? ठीक है, समझ में आया। ये बी पॉइंट कहाँ पे, आर रेडियस पे, और बी पॉइंट की हाइट कितनी है, वाई है, ठीक है। ओके भैया, इतना समझ में आ गया। अब देखो जरा, जो बी पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी है ना, टेंजेंशियल वेलोसिटी, उसको मैं बोल रहा हूँ वो कितनी है, वी है, राइट। बॉडी रोटेट कर रही है तो बी पॉइंट के ऊपर जो टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी वी, क्या उसको मैं आर ओमेगा लिख सकता हूँ क्या? बोल दो यार, ठीक, उसको मैं आर ओमेगा लिख सकता हूँ, ठीक है भैया। वाई तुमको पता पड़ गया, वाई जो है वहाँ तक की हाइट हो गई, ठीक है भैया। अब ये जो लिखा मैंने कि du by dy को v by y लिख दिया, वो इस एजम्पशन की वजह से लिखा। ये जो क्वेश्चन में दे रखा है ना थीटा स्मॉल है, इसकी वजह से मैंने ये चीज़ लिखी, ठीक। थीटा बेसिकली स्मॉल है तो वो ये बोलना चाह रहा है कि भैया ये जो फ्लूइड है ना, फ्लूइड की ये जो हाइट है ना, वो हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है, कम ही हाइट है। और हाइट स्मॉल होने के कारण, या मैं बोल दूँ कि ये जो वाई डिस्टेंस है वो स्मॉल होने के कारण अपन लीनियर वेलोसिटी एजम्पशन लगा सकते हैं, और लीनियर वेलोसिटी एजम्पशन लगाने की वजह से du by dy को मैंने डायरेक्ट v by y लिख दिया, ठीक। तुमने एज्यूम कर लिया था u is equal to a plus b y something था, लीनियर वेरिएशन था, और उसमें कंडीशन लगा के तुम लेके आ गए, राइट। ये बात तो हो गई भैया शियर स्ट्रेस की, कि शियर स्ट्रेस का एक्सप्रेशन क्या है। अब तुम एक चीज़ समझो, हमेशा ध्यान रखना, तुमको यहाँ से दिख रहा है कि शियर स्ट्रेस जो है वो विस्कोसिटी म्यू, वेलोसिटी v और डिस्टेंस y का फंक्शन है क्या? अरे समझ में आ रहा है, यही तीन आ रहे हैं ना एक्सप्रेशन में। ये तो हमेशा ही कांस्टेंट रहेगा। मैंने अभी तक जितने भी क्वेश्चन देखे हैं उनमें जो डायनेमिक विस्कोसिटी म्यू होती है ये कांस्टेंट रहती है, राइट। क्या क्या वेरी करता है? वेलोसिटी वेरी करता है, और ये जो डिस्टेंस y रहती है ना ये वेरी करता है, क्योंकि वेलोसिटी अगर रोटेशन हो रहा है तो v is equal to r omega लिख दूंगा मैं, राइट। तो r जो है वो वेरी कर रहा होगा, इस वजह से वेलोसिटी वेरी कर रही होगी, और डिस्टेंस y जो है वो वेरी कर रहा होगा। अब जो ये केस है ना, इसमें तुम देखो दोनों वेरी कर रहा है, अगर तुम पॉइंट ए के ऊपर खड़े हो तो क्या मैं बोल सकता हूँ पॉइंट ए के ऊपर आर भी जीरो है और वाई भी जीरो है, राइट। अगर तुम मान लो ये पॉइंट बी के ऊपर खड़े हो तो तुमने देखा रेडियस हो गया स्मॉल are, distance हो गई स्मॉल वाई। अगर मान लो तुम यहाँ टॉप पॉइंट पे खड़े हो, ये टॉप पॉइंट को अभी मैंने हाईलाइट कर दिया, वहाँ पे रेडियस हो गया कैपिटल आर, डिस्टेंस जो है वो अपन कुछ भी एज्यूम कर लो कैपिटल एच हो गई या स्मॉल एच हो गई, राइट। तो केस की अंडरस्टैंडिंग हुई, ये कौन सा केस है, इसमें दोनों ही चीज़ें वेरी कर रही है, ठीक। और ये केस अपन समझ लेंगे तो जो इंडिविजुअल केसेस हैं वो आप इजीली हैंडल कर सकते हो। इंडिविजुअल केसेस मतलब ऐसा कि किसी केस में हो सकता है कि y जो होगा ना वो कांस्टेंट होगा और जो रेडियस r है वो वेरी कर रहा होगा, ठीक। जैसे मैं बताता हूँ, जैसे ये वाला केस देखो, ये कोन था, ठीक है, और जो सरफेस थी जिसमें फ्लूइड फील्ड है वो भी एक ऐसी कोनिकल सरफेस है और वहाँ पे फ्लूइड भरा है, राइट। तो भैया जो ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस y, ये तुमको दिख रहा है, ये कांस्टेंट है, लेकिन रेडियस r देखो, कोन के यहाँ एकदम मिड, यहाँ नीचे की तरफ रेडियस जीरो है, यहाँ टॉप तक आते आते रेडियस जो है कैपिटल आर हो गया। समझ में आया, ठीक है। ऐसे gate में क्वेश्चन आया था, तुमको याद हो तो, ये ऐसी डिस्क दी थी उसने, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रही थी और यहाँ पे ऐसा कुछ फ्लूइड भरा हुआ है, नीचे एक सरफेस है। ये जो है ये वाई डिस्टेंस बोल दो या एच डिस्टेंस बोल दो, ये भी सेम केस है कि वाई कांस्टेंट है लेकिन रेडियस are very कर रहा है। डिस्क के सेंटर में रेडियस जीरो है और जैसे जैसे मैं आउटर सरफेस पे बढ़ रहा हूँ रेडियस बढ़ते जा रहा है, राइट। तो अगर जो अपना ये क्वेश्चन है, अगर अपन ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो वो केसेस भी तुम हैंडल कर लोगे, ठीक। तो इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से समझना, ठीक है। अब अपन बात करते हैं, बात यहाँ पे आती है पावर की और टॉर्क की। पावर का फॉर्मूला टी इंटू ओमेगा होता है क्या? अरे रोटेशन का केस है, बॉडी रोटेट कर रही है तो टॉर्क इंटू एंगुलर वेलोसिटी लिख सकता हूँ क्या? ओमेगा तो क्वेश्चन में गिवन है, टॉर्क अननोन है। टॉर्क कैसे पता किया जाए भाई? क्या टॉर्क को यहाँ से पता कर सकते हो? एलिमेंटल टॉर्क का इंटीग्रेशन। क्यों एलिमेंटल वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, वो सब बात आ रही है कि जो शियर स्ट्रेस टाउ है ना ये कांस्टेंट नहीं है, इस वजह से, ठीक। इसलिए सारी बातें एलिमेंटल होगी। एक एलिमेंटल एरिया पे तुम कैलकुलेट करोगे और फिर उसका इंटीग्रेशन करके टोटल के लिए निकालोगे, राइट। एलिमेंटल टॉर्क dt कितना होगा? तो वो होगा elemental drag force multiply by radius, उसका इंटीग्रेशन कर दो तो टोटल नेट टॉर्क आ गया। अरे समझ में आया? तो कुल मिला के बात कहाँ आ गई, जो एलिमेंटल ड्रैग फोर्स है वो कैसे निकाले अपन, ठीक। अगर एलिमेंटल ड्रैग फोर्स का मैंने इंटीग्रेशन कर दिया तो मेरे पास क्या आ जाएगा? अरे नेट ड्रैग फोर्स आ जाएगा क्या यार, ठीक। तो सारी कहानी कहाँ पे आके रुक गई, एलिमेंटल ड्रैग फोर्स पता करो, ठीक। अब देखो वो कैसे पता करते हैं।
मैंने एक एलिमेंट लिया, ठीक। पहले तो एक चीज़ देखो, इस एलिमेंटल ड्रैग फोर्स को क्या मैं ये लिख सकता हूँ क्या, shear stress into elemental area. अरे जो एलिमेंटल ड्रैग फोर्स होगा वो क्या होगा, shear stress multiply by elemental area, क्योंकि मैं एक एलिमेंट के ऊपर निकाल रहा हूँ, राइट। अब वो एलिमेंट अपन कैसे लें, तो ज़रा ध्यान दो यहाँ, इसको मैं रेड पेन से दिखा देता हूँ। जो एलिमेंट अपन ले रहे हैं ये थोड़ा सा ऊपर गया, मैं पॉइंट बी के ठीक कोन की सरफेस पे ही चल रहा हूँ, कोन की सरफेस पे ही है, और बस थोड़ा सा ऊपर गए और वहाँ से जो कोनिकल एरिया बन रहा था वो अपन ने ले लिया, और जो ये वाला रेडियस है उसको मैंने बोल दिया कि वो हो गया R plus dr। समझ में आया? उसको मैं थोड़ा नेक्स्ट पेज पे जूम करके बता देता हूँ। जो अपन एलिमेंटल एरिया पता कर रहे हैं वो एलिमेंटल एरिया बेसिकली ये है, फ्रस्टम ऑफ कोन बनेगा, ठीक। क्या बनेगा वो, फ्रस्टम ऑफ कोन, राइट। ये देखो नीचे है आर रेडियस, टॉप पे आर प्लस dr। अरे ठीक है क्या यहाँ तक की बात, ये वाला रेडियस, ठीक है। ये पॉइंट बी था, जो क्वेश्चन में पॉइंट बी दे रखा है वो ये था। एलिमेंटल जो स्ट्रिप ली, एलिमेंटल एरिया लिया वो क्लियर है। अच्छा, सरफेस एरिया ही क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि जो फ्लूइड है, जो लिक्विड है, वो इस सरफेस एरिया के कांटेक्ट में, इसलिए तुम सरफेस एरिया कैलकुलेट करोगे। क्या अब तुम यहाँ पे इस एलिमेंटल एरिया या एलिमेंटल सरफेस एरिया की वैल्यू बोल सकते हो, पाई टाइम्स ऑफ नीचे का रेडियस are, ऊपर का radius r plus dr, multiply by जो इसकी स्लेंट हाइट है। स्लेंट हाइट जो है वो मैंने dl assume कर ली भैया, बोल दो यार। क्या ये pi times of 2r dl plus dr dl निकल के आया क्या भैया? किसी ने बोला सर dr भी बहुत छोटा, dl भी बहुत छोटा, इसको नेग्लेक्ट कर दो, तो मैंने उसको ज़ीरो कर दिया, ठीक। क्या एलिमेंटल एरिया की वैल्यू आपके पास आ गई 2 पाई r dl, right. ठीक है भैया, एलिमेंटल एरिया आ गया। तो ड्रैग फोर्स का जो एक्सप्रेशन है उसमें टाउ की वैल्यू और एलिमेंटल एरिया की वैल्यू पुट कर दो। टाउ जो अपन ने बोला v by Y होगा और v equal to r omega, ठीक है। तो चलो भैया पुट कर देते हैं। जो ड्रैग फोर्स होगा पहले लिख लेते हैं एलिमेंटल ड्रैग फोर्स। तो एलिमेंटल ड्रैग फोर्स हुआ shear stress multiply by Elemental area. Shear stress हुआ mu V by Y, V को लिखा R omega upon Y, elemental area हुआ 2 pi r dl, right. अगर इसका मैं इंटीग्रेशन कर दूं, अगर मैं इसका इंटीग्रेशन कर दूं तो क्या नेट ड्रैग फोर्स निकल के आ जाएगा क्या? अरे जो टोटल ड्रैग फोर्स है वो निकल के आ जाएगा। तो mu times of R omega by Y 2 pi r dl, right, इसका इंटीग्रेशन। अब तुम एक चीज़ देखो, तुम इंटीग्रेशन तो सिंगल कर रहे हो, अरे डबल इंटीग्रल या ट्रिपल इंटीग्रल थोड़ी मैथ्स के जैसा कि तीन तीन वेरिएबल आ गए dx dy dz, एक साथ तुमने ट्रिपल इंटीग्रेशन कर दिया। इंटीग्रेशन तो सिंगल ही हो रहा है, लेकिन अंदर तुम देखो वेरिएबल दो दो है, आर भी वेरी कर रहा है, वाई भी वेरी कर रहा है, dl भी वेरी कर रहा है। तो भैया पहला काम क्या होना चाहिए, पहला एम अपना ये होना चाहिए कि सबको सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करो, तब तो तुम सिंगल इंटीग्रेशन लगा पाओगे, राइट। तो एक काम करते हैं, सबको रेडियस की टर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। dl को कन्वर्ट करते हैं आर की टर्म में, y को कन्वर्ट करते हैं आर की टर्म में, राइट। तो अपना अगला एम है रेडियस की टर्म में कन्वर्ट करना। जरा ये जो डायग्राम है, इस डायग्राम पे फिर से फोकस करो, ठीक। इस डायग्राम में जो मैं अभी ब्लैक कलर से एक ट्रेंगल बना रहा हूँ, ये वाला ट्रेंगल, ठीक है, जो ABC triangle, ABC triangle जो है वो मैं बना रहा हूँ। ये रहा पॉइंट ए, ये रहा पॉइंट बी, ये रहा पॉइंट सी, ये डिस्टेंस हो गई वाई, राइट, और ये डिस्टेंस AC की वैल्यू are हो गई क्या? अरे पैरेलल है ना, ऊपर रेडियस are था, नीचे भी जो AC है वो आर के इक्वल हो गया, और जो अंदर का एंगल है, ट्रेंगल के अंदर का एंगल थीटा, वो तुमको दे रखा है, ये रहा थीटा, राइट। क्या यहाँ से टेन थीटा लगा सकता हूँ क्या मैं? Tan theta is equal to हुआ perpendicular upon radius, y upon r। क्या y is equal to r times of tan theta आ गया क्या? मैंने y को तो कन्वर्ट कर लिया रेडियस की टर्म में, राइट। थीटा मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि थीटा कांस्टेंट है भैया, वो वेरी थोड़ी कर रहा है, वो मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं है। अब बात आएगी dl को कन्वर्ट करना है, तो dl को कन्वर्ट करने के लिए ज़रा ये अपना जो एलिमेंटल एरिया अपन ने एज्यूम किया था उस एलिमेंटल एरिया पे चलो, राइट। उस एलिमेंटल एरिया में देखो भैया एक चीज़, अपन ये वाले ट्रेंगल पे फोकस कर रहे हैं, इसको वाइट कलर से मैं अभी हाईलाइट कर रहा हूँ, समझ में आया? अच्छा ये एंगल थीटा है क्या बाहर वाला? अरे क्योंकि ये बाहर से ऐसा बना के इसको ऐसा करोगे, इसको नीचे पहुंचा दोगे, इसको ऐसे पहुंचा दोगे यूं, तो ही तो कोन था वो, वही तो पूरा कोन है एक्चुअल में। तो ये बाहर का ये वाला एंगल थीटा तुमको दे रखा है ना, तो बाहर का एंगल थीटा है, तो जो मैं वो डॉटेड ट्रायंगल बनाया जो मैं डॉटेड ट्रेंगल बना रहा हूँ, मतलब जो ये अंदर का वाइट कलर से जो ट्रेंगल बनाया उसके अंदर का एंगल तुम बोल सकते हो क्या, 90 माइनस थीटा होगा। ये हो गई dl length और ये वाली डिस्टेंस dr हो गई क्या, बोल दो यार, क्योंकि टॉप रेडियस था r plus dr, तो वो वाली डिस्टेंस कितनी हो गई dr। ठीक, यहाँ से जरा साइन 90 माइनस थीटा लगाओ, साइन 90 माइनस थीटा वो लगा के क्या अपन बोल सकते हैं इसकी वैल्यू आ जाएगी dr upon dl। तो dl is equal to dr upon cos theta आ गया क्या, अरे बोल दो यार। dl की भी वैल्यू आ गई अपने पास, वो dl की वैल्यू यहाँ डाल दो, y की भी वैल्यू आ गई, अपना आंसर आ चुका है। ठीक, तो बस पुट कर दो यार, जो ड्रेक फोर्स है कितना हो जाएगा, integration of mu into r omega divided by y, y जो था वो था r tan theta, right, multiply by, और क्या टर्म्स थी, 2 पाई आर dl, और dl जो है वो है dr by cos theta, 2 pi r dl, dl जो है वो हो गया dr by cos theta. अब देख लो जरा, सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट हो गया क्या सारा खेल, बोल दो यार, सब आर में ही कन्वर्ट हो गया, वही एक वेरिएबल है। इंटीग्रेशन की लिमिट लगा दी जीरो से जो टॉप सरफेस का रेडियस है, कोन का रेडियस कैपिटल आर, राइट, जो कांस्टेंट है उनको बाहर निकाल सकते हैं, 2 pi mu omega divided by sine theta, tan को मैंने लिखा साइन बाय कॉस, कॉस cut गया, एक आर से एक आर कट जाएगा, ओवरऑल अंदर बचा आर डी आर, उसका इंटीग्रेशन लिमिट जीरो से लेके कैपिटल आर तक। अब बच्चे बच्चे को समझ में आ चुका है कि फाइनल आंसर क्या आ चुका है, इसकी वैल्यू हो जाएगी are square by 2, और 2 और 2 कट जाएगा तो pi mu omega r square upon sine theta, right. ये तुम्हारे पास में एलिमेंटल, सॉरी ये नेट ड्रेक फोर्स निकल के आ गया। अगर ड्रेक फोर्स निकल के आ गया तो तुम बोल सकते हो कि जो नेट टॉर्क होगा वो होगा किसी एलिमेंट पे टॉर्क निकालो, उसका इंटीग्रेशन करो, एलिमेंट का टॉर्क होगा elemental drag force multiply by radius, perpendicular distance लेंगे ना, ठीक। एलिमेंटल ड्रेक फोर्स ये अपन ने अभी ऊपर लिखा था, ये जो इंटीग्रेशन के अंदर ये पूरी चीज लिख दो भैया, mu times of omega times of 2 pi r d r divided by sine theta. ये तो था DFD elemental drag force, उसके मल्टीप्लाई में ये एक रेडियस और आ जाएगा, ठीक। सॉल्व कर दो, कितना आ जाएगा, mu omega 2 pi by sine theta और आर स्क्वायर आ जाएगा ना, तो r to the power 3/3 और लिमिट जो है वो 0 से कैपिटल आर चल रही है, तो capital R to the power 3/3, right. ये अपना फाइनल आंसर है। ड्रेक फोर्स आ गया। अरे ड्रेक फोर्स अगर किसी ने कैलकुलेट कर लिया तो क्या पावर बच्चा बच्चा बता सकता है? टी इंटू ओमेगा होगा, मतलब इसके इंटू में ओमेगा लिख दो यार, तो 2/3 times of mu times of omega square r cube into pi divided by sine theta. बोल दो यार, ये पावर भी निकल के आ गई यार। समझ में आया कैसे कंसेप्ट अपन ने अप्लाई किया, कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, और इस क्वेश्चन का बेनिफिट तुमको समझ में आया कि बेनिफिट क्या था। अब देखो किसी क्वेश्चन में जो जो अलग अलग केस मैंने बताए थे ना, वो जो एक और केस डिस्कस किया था, ये वाला केस। अब इसमें क्या है, y constant है, तो भैया y constant है तो जब मैं इंटीग्रेशन करूंगा ड्रेक फोर्स पता करते टाइम, मेरे को y का टेंशन ही नहीं लेना है, y को मैं डायरेक्ट इंटीग्रेशन के साइन के बाहर निकाल दूंगा। समझ में आ रहा है क्या? उसको मेरे को ज्योमेट्री से पता करने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि वो कांस्टेंट चीज़ है। समझ में आया? ठीक है, ये वाला जो था ये क्वेश्चन gate में इस टाइप का आया था, ठीक। और जो अपन ने क्वेश्चन किया है इसमें ही सारे इंडिविजुअल केसेस कवर हो चुके हैं, राइट। तो I hope that you got all the concept. और वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना, ठीक है। और इसी तरीके के वीडियोस आप और आगे देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं, आपको कंसेप्ट समझ में आया नहीं आया, वो सब बात कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना, राइट। अब मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो।